हेलो दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं दोस्तों आप लोग बहुत ही बढ़िया होंगे। आज की इस वीडियो में बिल्कुल आपको लाइव दिखाने वाला हूं कि support, resistance और trendline kaise draw करते हैं। मार्केट अभी चल रही है, दस बज के छब्बीस मिनट हुआ है और बिल्कुल लाइव दिखाऊंगा और वहां पर आपको ट्रेड लेना, कैसे ट्रेड लेना है उस पर support, resistance और trendline, अगर आप ये तीन चीज़ें समझ गए तो आप ये मान लीजिए अस्सी मान चलिए सत्तर परसेंट आप एक्सपर्ट हो जाएंगे अगर तीन चीज़ों पे काम करने लगे। मतलब जहां पे आप दस ट्रेड लेंगे वहां पे सात ट्रेड आपके सही निकलने ही वाले हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। तो यहाँ पर जो मैं आपको लाइव दिखाने वाला हूँ, अगर आप ये तीन चीज़ें सीख लेते हैं, सपोर्ट बनाना, resistance बनाना, trendline बनाना, तो मान लीजिए सत्तर से अस्सी परसेंट काम आपका हो गया। उसके बाद हम सीखेंगे लेवल कैसे निकालते हैं, ये सारी जानकारी आपको देंगे। तो लाइव यहाँ मार्केट चल रही है, चलिए लाइव पे चलेंगे और सीखेंगे कैसे ट्रेड लेना होता है, सब कुछ बताएंगे। तो उससे पहले दोस्तों अपना नाम बता दें, मैं राजेश कुमार मौर्य। अगर मुझे जानना चाहते हैं, मैंने लाखों मतलब लाखों रुपए कोर्स में बर्बाद कर दिया। मैंने यहाँ पे लाखों रुपए मैंने कोर्स में बर्बाद कर दिया। सिखाया क्या जाता कोर्स में? बाबा जी का ठुल्लू, मतलब पैसा। हमने सोचा इनका कोर्स ले ले, ये मुझे अच्छा बताएंगे, मैंने सोचा इनका कोर्स ले ले, ये मुझे अच्छा बताएंगे। ऐसे करके मैंने बहुत सारे कोर्स खरीद लिए। दिल्ली से भी कोर्स हमने खरीदा, दिल्ली वालों से हमने ऑनलाइन कोर्स खरीदा, ऑनलाइन क्लासें खरीदी, जो सात सात हज़ार रुपये का कोर्स था। पर बताया क्या जा रहा, एम पैटर्न, डब्ल्यू पैटर्न, मतलब वो सारी चीज़ें यूट्यूब पे आसानी से अवेलेबल हैं। जो आप कोर्स में ले रहे हैं वो यूट्यूब पे मिल जाती हैं। तो कोर्स में पैसा बर्बाद करने से भाई कोई ज़रूरत नहीं। अगर आप चाहते हैं फ्री में सीखना, जहां चार हज़ार रुपया दे रहे हैं, दस हज़ार रुपया, तो केवल चैनल को सब्सक्राइब करना। ऐसी ऐसी चीज़ें आपको बता दूंगा, आप भी सोचेंगे भाई क्या बता दिया। तो चलो अपने लैपटॉप की स्क्रीन पर चलेंगे और ध्यानपूर्वक सीखने की कोशिश करेंगे। चलो स्टार्ट करते हैं, लैपटॉप की स्क्रीन पर चलते हैं। बिल्कुल मार्केट लाइव है, निफ्टी फिफ्टी पर एनालिसिस करेंगे, कैसे करना सब कुछ मैं बताता हूँ। चलिए लाइव चलते हैं फटाफट अंदाज। हेलो दोस्तों नमस्कार, सारी चीज़ें क्लियर आ रही हैं, चलिए स्टार्ट करते हैं। अब यहाँ पे दोस्तों अपने लैपटॉप की स्क्रीन पे हम आ चुके हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, trading वाला बाबा देख सकते हैं, trading ka baba, सभी वीडियो देख लो, रोज आएंगी वीडियो। लर्निंग is earning, मतलब लर्निंग ही अर्निंग है। आप जितना सीखेंगे उतना पैसा कमाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पे आप चलिए, हम सबसे पहले क्या करेंगे, हम यहाँ पे trading View सिंपल से मैं इस पर क्लिक करूंगा। इस, इस पर क्लिक करने के बाद TradingView लॉगिन देख सकते हैं, TradingView लॉगिन, इस पर आपको क्लिक कर देना होगा। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस प्रकार की वेबसाइट खुल करके आ जाएगी, trading view track all market. Simple से आपको इस पर क्लिक कर देना। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ तक बात क्लियर हो गई।
अब नीचे चलेंगे, देखिए मैं आपको जो बताता हूँ आपको समझ में आए समझिए, नहीं समझ में आता कोई बात नहीं, पर जो चीज़ मैं बता रहा हूँ यकीन मानिए ये सारी चीज़ें कोर्स में मिलती हैं। मतलब जहाँ पे आप पैसा खर्चा करते हैं वहाँ पे ये सारी चीज़ें मिलती हैं, फ्री में कोई नहीं बताता है। सिंपल से निफ्टी वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे हमने निफ्टी वाले ऑप्शन पे क्लिक किए, यही सेम चीज़ हमें बताई गई। अब हमें क्या करना है, अब यहाँ पे देख सकते हैं आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुल जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं मैंने ट्रेंड लाइन ड्रा की थी, सारी चीज़ें मैंने की थी, वो मैं रिमूव करता हूँ। यहाँ पे कैसे, पहले मैं सपोर्ट बनाना बताऊंगा, उसके बाद resistance बनाना बताऊंगा, उसके बाद आपको बताऊंगा trendline बनाना, और बिल्कुल यहाँ पे लाइव दिखाने वाला हूँ। चलिए यहाँ पे मैंने क्या किया, एक मिनट का चार्ट मैंने ओपन कर लिया, ठीक। अब सबसे पहले हम बात करेंगे अगर मुझे सपोर्ट बनाना है, अगर सपोर्ट बनाना तो हमें क्या करना होगा। सिंपल से बगल में आएंगे, देखेंगे बहुत सारे टूल्स आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। कर्सर पे ध्यान दीजिए हमारे, यहाँ पे अगर देखेंगे बहुत सारे टूल्स आपको मिल जाते हैं। सिंपल से इस वाले टूल पे क्लिक करेंगे। बहुत लोग क्या करते हैं, trendline पे क्लिक करके सपोर्ट बनाते हैं, ऐसा आपको नहीं करना है। यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिलेगा हॉरिजॉन्टल लाइन का, सिंपल से आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, <coughs> सॉरी, अब आप देख रहे हैं नीचे जाएंगे देखेंगे यहाँ पे, अब यहाँ पे देखिए हमने एक हॉरिजॉन्टल लाइन हम यहाँ पे ले लिए, ठीक। अब मार्केट देखिए बार बार आज की हम बात करते हैं, यहाँ पे ऐड आ गया, इसको करते हैं क्लोज, एक मिनट। यहाँ पे हम आज की बात करते हैं, देख सकते हैं मार्केट क्या कर रहा था, यहाँ पे इक्कीस सात सौ के लेवल पे बार बार सपोर्ट ले रहा था। देखो आज की बात करते हैं, यहाँ पे क्या हुआ, मार्केट यहाँ पे कल क्या हुआ था, इक्कीस सात सौ पे बंद हुआ था एक टाइम। यहाँ पे टाइमिंग आप देखेंगे वेडनेसडे इकतीस जनवरी 2024 को क्या हुआ था, इकतीस जनवरी को इक्कीस सात सौ पे मार्केट बंद हुआ था। क्लियर, यहाँ पे बंद हुआ। जब मार्केट आज ओपन होती है तो सिंपल से इस पे टकराती है, यहीं के आसपास ऊपर चली जाती, फिर नीचे आती है। यहीं देख सकते हैं इक्कीस सात सौ के आसपास ही, मतलब जो सपोर्ट है ये वेरी स्ट्रांग है, इसको तोड़ना इतना आसान नहीं है मार्केट के लिए, समझो हमारी बात को। अब यहाँ पे देख सकते हैं इक्कीस सात सौ का, फिर नीचे मार्केट आती है, फिर ऊपर जाती है, फिर नीचे आती है, फिर ऊपर जाती, फिर नीचे आती है। अब यहाँ पे देख सकते हैं इक्कीस सात सौ के लेवल को इसने ब्रेक नहीं किया, उसके बाद मार्केट ऊपर चली गई। समझते चलो। अब यही हम अगर पंद्रह सेकेंड में देखेंगे, अब ये चीज़ आपको कोई बताएगा नहीं। धन एप्लीकेशन, धन में अपना एक अकाउंट ओपन करा लेना, वहाँ पे आपको पंद्रह सेकेंड का भी ओपन हो जाए, जहाँ पे क्लियर समझ में आता है, support resistance काम बिल्कुल क्लियर समझ में आता है। अब यहाँ पे देखेंगे हमने पंद्रह सेकेंड में एक हमने यहाँ पे इक्कीस सात सौ पे एक सपोर्ट ड्रा मैंने कर दिया था। सपोर्ट जो इक्कीस सात सौ का एक इक्कीस सात सौ का जो एक लेवल होता है वो एक साइकोलॉजी लेवल भी होता है कि मतलब इक्कीस सात सौ पे ज़्यादा स्टॉप लॉस लोगों को मिलते हैं।
वहां पे लोग ज़्यादा स्टॉप लॉस लगा करके काम कर रहे होते हैं। हुआ क्या मार्केट में, बार बार देखो मार्केट में हो क्या रहा है, बार बार सपोर्ट को टच कर रही, इक्कीस सात सौ के लेवल को मार्केट बार बार टच कर रही, ऊपर जा रही, फिर नीचे टच करती, फिर ऊपर चली जाती, फिर नीचे टच करती, फिर ऊपर चली जाती है। ठीक, ऊपर कहाँ तक जाती है ये देखो, आज की जो लाइव मार्केट चली मैं उसकी बात कर रहा हूं। नीचे हम आएंगे, यहाँ पे ये क्या है, जो मैं ऊपर वाली लाइन ये ले रहा हूं, ये क्या है, ये एक resistance काम कर रही, मार्केट बार बार अपने resistance को टच कर रही, नीचे आ रही, टच कर रही, नीचे आ रही, टच कर रही, नीचे आ रही। अब हमें पैसे कैसे कमाने हैं, support and resistance से ये तो सभी लोग बता देते हैं। सिंपल से इसको हम जूम करेंगे, बड़ा करेंगे। अब देखो हुआ क्या, अभी हम पिछला रिकॉर्ड दिखाता आपको, आप कहते हैं पिछला तो सभी को पता है मार्केट में हो क्या रहा है, मार्केट में हुआ क्या आगे वो भी मैं बताने वाला हूँ, मार्केट में होगा क्या आगे वो भी मैं आपको बताऊंगा। <clears throat> देखो मार्केट यहाँ पे आई, टच करी, आपने क्या किया, यहाँ पे एक एंट्री बनाएंगे, यहाँ पे एक एंट्री बनाएंगे, नीचे का स्टॉप लॉस then target इस resistance का। तुरंत आपको वहां पे जैसे resistance, क्योंकि अगर इसको इसने ब्रेक किया तो मार्केट ऊपर चली जाएगी, आपको वहां पे वेट करना ही नहीं है। ऊपर से एंट्री बनाई, यहां तक आया, क्योंकि अगर इसको इसने ब्रेक कर दिया, क्योंकि इक्कीस सात सौ का जो लेवल है, अगर इसको मार्केट ब्रेक कर दिया तो नीचे चली जाएगी, तो आपको यहीं पे निकलना है। नीचे फिर आपने एंट्री बनाई, ऊपर आपने अर्निंग कर ली, ऊपर से एंट्री बनाई, नीचे। अब इसी बीच में आप स्कैल्पिंग करते रहेंगे, पैसा बनाते रहेंगे। और यहाँ पे जैसे ऊपर ब्रेक किया, आप देखो यहाँ पे resistance बार बार टच कर रहा, बार बार टच कर रहा, नीचे आई, और जैसे इसने इस resistance को ब्रेक किया, मैं यहाँ पे घात लगाए बैठा था कि जैसे हमारे ऊपर वाले resistance को ब्रेक करेगी मार्केट, मैं उसी resistance का देखो यहाँ पे कितना स्टॉप लॉस रहेगा, कितने पे एंट्री रहेगी, वही मैं बता देता हूँ आपको। सिंपल से शॉर्ट पोजीशन करेंगे, लॉन्ग पोजीशन, सिंपल से मैंने लॉन्ग कर दिया, यहाँ पे छोटा सा स्टॉप लॉस लेकर के देख सकते हैं मार्केट में हमने क्या किया, छोटा सा स्टॉप लॉस लेकर के, मात्र इतना स्टॉप लॉस छोटा सा, अगर इसको ब्रेक करके फिर मार्केट नीचे आएगी तो आपका स्टॉप लॉस जहाँ जितना बड़ा हो वो आपका स्टॉप लॉस हिट हो जाना ही जाना है। क्लियर, समझ गए, आपका स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा। तो हमने यहाँ पे देख सकते हैं इतना मैंने टारगेट लिया, टारगेट इसके यहाँ तक का था, मतलब जो ये हाई था आज का वहाँ तक का टारगेट था, उसके ऊपर मार्केट कहीं भी जाए हमसे उससे मतलब नहीं है। मेरा टारगेट यहाँ तक, यहाँ से मार्केट दोबारा वापस हो सकती है, वहाँ पे एक resistance लगा हुआ पहले से, इसलिए मार्केट दोबारा वापस हो सकती है। सिंपल से इसको ब्रेक किया, मैंने यहाँ पे एंट्री बनाई, टारगेट। इस प्रकार से आप support and resistance बना सकते हैं। क्लियर, यहाँ तक बात आपको बिल्कुल समझ में आ रही। मैं बिल्कुल रेस्ट नहीं करता हूँ, लगातार बताता रहता हूँ। यहाँ पे नहीं कि वीडियो एडिट करूँ, जो है एकदम जेन्युइन में बताता रहता हूँ। अब देखो यहाँ पे होगा क्या, एक अंदाजा लगा सकते हैं। देखो मार्केट क्या कर रही, एक support resistance. देखो वही मार्केट में होता क्या है, support resistance का ही खेल होता है। एक हॉरिजॉन्टल लाइन मैंने ड्रा कर ली, ऊपर मैंने देखो सब resistance बना दिया, एक नीचे support का काम कर रहा। मार्केट resistance को बार बार टच करके नीचे आ रही, फिर support के पास आ रही, फिर ऊपर जा रही, फिर ऊपर से टच करके नीचे आ रही। नया यहाँ पे देख सकते हैं एक नया छोटा सा यहाँ पे मार्केट ने एक support बना लिया। अब मार्केट इसको टच करके इसको फॉलो कर रही। अब मार्केट जब भी इक्कीस ऊपर देख सकते हैं एक लेवल है इक्कीस आठ सौ का, एक यहाँ पे resistance का भी काम कर रहा है। मार्केट जब इक्कीस आठ सौ के लेवल को ब्रेक करेगी तो मार्केट ऊपर चली जाएगी, टारगेट आपका इक्कीस इक्कीस आठ सौ पचास रहेगा। अब यहाँ पे लाइव मैं आपको दिखा सकता हूँ, अब थोड़ी देर वेट करेंगे। अगर मार्केट हमारे इस resistance के ऊपर जाकर के क्लोजिंग दे देती है तो ऊपर मार्केट 80% चांस है मार्केट ऊपर चली जाएगी, क्योंकि एक तो resistance हमारा ब्रेक हो रहा, ऊपर से एक साइकोलॉजी लेवल इक्कीस आठ सौ का वो भी ब्रेक हो रहा, मार्केट ऊपर चली जा सकती है। तो ये सारी चीज़ें होती है जहाँ पे मैंने आपको बताया resistance और यहाँ पे हो गया support. अगर इस दो लेवल पे अगर आपने काम कर लिया, आपको किसी का कोर्स खरीदने की जरूरत नहीं भाई। कोर्स खरीद के आपको केवल बेवकूफ़ बनाया जा रहा है, बिल्कुल बेवकूफ़ बनाया जा रहा है, मैं आपको गारंटी के साथ कह सकता हूँ। अब यहाँ पे आते हैं trendline kaise draw करना होता है। चलो trendline का पावर दिखाते हैं हम आपको। मार्केट चल रही, मार्केट एक जोन में फंस चुकी पूरी तरह से। ये देखो यहाँ पे अब जो ऑप्शन बायर हैं इनको यहाँ पे एंट्री करने नहीं है। अगर करना चाहते हो तो स्कैल्पिंग, फास्ट स्कैल्पिंग वाले ही यहाँ पे एंट्री कर सकते हैं। क्लियर, यहाँ तक बात समझ में आ रही है आपको? अब चलो नीचे दिखाते हैं, जो आपको पेड कोर्स में नहीं बताया जाता वो मैं बता रहा हूँ, पर हो सकता है कि फ्री की कोई वैल्यू ना हो। बड़े बड़े यूट्यूबर आपको, बड़े बड़े यूट्यूबर को नॉलेज तो अच्छी रहती है, ऐसा नहीं नॉलेज नहीं, पूरा सारे पेड कोर्स में बताते हैं जहां से आप पैसा मतलब वो लेते हैं। चलो यहाँ पे देख सकते हैं पिछला भी यहाँ पे कोई trendline ब्रेकआउट नहीं हुआ है, ना ब्रेकडाउन हुआ है। अब देख सकते हैं हमने क्या किया, एक trendline देख सकते हैं यहाँ पे trendline हमने ड्रा किया, ऊपर से देख सकते हैं ये trendline, देखो एक मिनट में सिंपल से क्या हुआ, ऊपर से एक trendline मैंने ड्रा कर लिया, मार्केट बार बार इसी trendline को फॉलो कर रही थी। सिंपल से जैसे trendline का ब्रेकआउट हुआ, यहाँ पे support का resistance का ब्रेकआउट हुआ, मार्केट देन टारगेट दे गई। तो वहां पे जब देखो कंफर्मेशन, अगर support ब्रेकआउट कर रहा है, trendline भी ब्रेकआउट कर रहा है, साइकोलॉजी लेवल भी ब्रेकआउट कर रहा है, तो मार्केट जानी ही जानी ऊपर है। तो आप वहां पे छोटा सा स्टॉप लॉस लगा करके बैठ सकते हैं आसानी के साथ, कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली। अस्सी परसेंट ये है कि आपको टारगेट मिल जाएगा, हंड्रेड परसेंट तो कहीं भी एक्यूरेसी नहीं है मार्केट में। कोई भी कह दे ninety percent accuracy, hundred percent accuracy, ऐसा नहीं होता मार्केट में। फुल पावर है प्राइस एक्शन का। अब चलो हम trendline की बात करते हैं, यहाँ से हम पाँच मिनट का कर लेते हैं। जितने पावर हम आपको दिखाते हैं trendline का पावर। अब यहाँ पे देख सकते हैं, ये देखिए मार्केट ऊपर से मैंने एक trendline ड्रा कर दी, यहाँ से मार्केट नीचे जा रही, बार बार मार्केट नीचे जा रही। तो हमने क्या किया, trendline को लेते हुए यहाँ पे फॉलो करते हुए हम यहाँ पे एंट्री बनाते चल रहे हैं, देख सकते हो। और जैसे इसने trendline का ब्रेकआउट किया, मार्केट ऊपर। तो ये पावर होती है trendline की। भाई trendline की बहुत तगड़ी पावर है, जोन की बहुत तगड़ी पावर है। अभी मैं दिखाता हूँ, कहीं भी आप trendline ड्रा कर लें, कहीं भी बहुत ही बेहतरीन trendline. और trendline से पता चलता है कि मार्केट का ट्रेंड क्या है। trendline मतलब ट्रेंड, मार्केट का ट्रेंड क्या है, मार्केट अप ट्रेंड में जाएगा या डाउन ट्रेंड में जाएगा। trendline से आप ये भी पता कर सकते हैं कि मार्केट का ट्रेंड क्या है, मार्केट अप ट्रेंड में है या डाउन ट्रेंड में है या साइडवेज में है। देखिए मार्केट क्या हो सकता है, दो चीज़ें होती हैं यहाँ पे, समझेंगे। मार्केट की तो अप ट्रेंड रहेगा या तो डाउन ट्रेंड में रहेगा या साइडवेज रहेगा। मतलब मार्केट या तो ऐसे चलेगी, ऐसे चलती रहेगी, तो ये हो गया हमारा अप ट्रेंड। अगर मार्केट ऐसे चल रही है ऐसे, तो ये हो गया मेरा डाउन ट्रेंड। अगर मार्केट ऐसे चल रही है तो ये मेरा हो गया साइडवेज। समझ गए, मतलब up trend, down trend, sideways. तो यहाँ से trendline से ये पता चल जाता है कि मार्केट का ट्रेंड क्या है, अप ट्रेंड है या डाउन ट्रेंड है। और यहाँ पे अगर trendline का ब्रेकआउट होता है तो बहुत ही बेहतरीन होता है। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने एक trendline यहाँ पे ड्रा कर दी, और trendline बिल्कुल खड़ी नहीं होनी चाहिए। बहुत लोग क्या करते हैं, trendline को बिल्कुल खड़ा ड्रा करते हैं। ये बहुत बड़ी गलती आप लोग करते हैं। trendline बिल्कुल खड़ी ड्रा नहीं होनी चाहिए, trendline ऐसे होती है, ऐसे। अगर ऐसे कर देंगे तो trendline नहीं रहेगी। जैसे मैंने यहाँ पे ड्रा कर दिया, अब मार्केट क्या कर रही, यहाँ से trendline को फॉलो कर रही, बार बार trendline के आसपास आती जोन में, फिर trendline को टकराती, फिर trendline को टकराने के बाद जैसे हमारे trendline का ब्रेकडाउन हुआ, यहाँ पे अगर देखेंगे ये देख सकते हैं, जैसे मेरी trendline यहाँ ब्रेक ब्रेक हुई, सिंपल से मैंने यहाँ पे एंट्री बनाई, नीचे यहाँ देख सकते हैं यहाँ तक मार्केट आई, डाउन आई, उसके बाद मार्केट साइडवेज हो गई, देन हमारा यहाँ पे टारगेट हो गया। तो यहाँ पे अगर हम स्कैल्पिंग करेंगे तो छोटे मोटे टारगेट ऐसे trendline के सहारे ले सकते हैं। ये देखिए अब यहाँ से मैं क्या पता चल रहा, मैंने एक trendline यहाँ से ड्रा कर दी, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मार्केट बिल्कुल डाउन ट्रेंड में है। मैंने बताया ना, अभी देखो यहाँ पे कैसे मार्केट ऐसे चल रही, ये देखो, मतलब ये एक डाउन ट्रेंड है। तो सिंपल से ऊपर प्ले करते आओ, trendline को फॉलो करते चलते आओ, यहाँ तक का टारगेट आप ले सकते हैं आसानी से। उसके लिए धैर्य रखना होगा, बिना धैर्य के काम नहीं होगा। आप लोग करते क्या हैं, आप लोगों को पैसेंस है नहीं, धैर्य है नहीं, तुरंत एंट्री बनाना। चलो देखते हैं लाइव, लाइव में आ गए हैं। अभी मार्केट देख सकते हो हमारे resistance को फॉलो कर रही है, मार्केट बिल्कुल लाइव चल रही है। मैं सोच रहा हूँ लाइव आपको दिखा दूँ। जैसे मेरी यहाँ पे resistance का ब्रेक होगा मैं एंट्री यहाँ पे बना लूँगा हंड्रेड परसेंट, उसमें कोई दो राय नहीं है। चलते हैं आगे, मैंने यहाँ पे आपको बताया resistance, देख सकते हैं यहाँ पे एक मिनट में लेता हूँ। यहाँ पे मार्केट हमारी एक रेंज में भी है, देख सकते हैं यहाँ पे एक रेंज में भी मार्केट हो गई है। अब ये मार्केट पूरी तरह से साइडवेज हो गई है। अब यहाँ पे फास्ट स्कैल्पिंग वाले ऊपर एंट्री बना रहे हैं, नीचे निकल रहे हैं, नीचे एंट्री बना रहे हैं, ऊपर निकल रहे हैं, ऊपर एंट्री नीचे, ऐसे कर रहे हैं। और जैसे इसने इक्कीस आठ सौ का लेवल को ब्रेक किया और कंफर्मेशन क्लोजिंग दी, मार्केट अप हो जाएगी और आप वहाँ पे पंद्रह बीस पच्चीस तीस पॉइंट आसानी से ले सकते हैं। तो आपने क्या क्या सीखा? सपोर्ट बनाना सीखा, resistance बनाना सीखा, trendline बनाना सीखा। ऐसे ही एनालिसिस की वीडियो आती रहेंगी। मैं आपको ऑप्शन trading का एक ऐसा फार्मूला देने वाला हूं जो लाखों रुपए में बिकता है मार्केट में, जहां पे मैं पैसे लगा करके मैंने उसको सीखा है। उसमें क्या करना, निफ्टी फिफ्टी से कोई मतलब नहीं रहेगा, सिंपल से ऑप्शन, ऑप्शन वाला जो चार्ट है वहां पे जाना है, जो ऑप्शन होते हैं उनमें हम बताएंगे कैसे काम करना, वो भी मैं बताऊंगा। तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को प्रेस करो ताकि आने वाली वीडियो का जो नोटिफिकेशन है वो आपको मिलता रहे। लेवल बता दूंगा, सपोर्ट बता दूंगा, resistance बता दूंगा, एक भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। सिंपल से यहाँ पे अगर आप चाहें कोई बिना इंडिकेटर के आप काम कर सकते हैं। अगर आप इंडिकेटर लगाते हैं तो आप मान लीजिए कि इंडिकेटर लगाने, अगर इंडिकेटर काम करना बंद कर दिया तब क्या करेंगे आप? चौदह मिनट हो गया, बोलता चला जा रहा तेरा भाई बंद। अब देखो बोलना बंद वो करेंगे जिनको आता नहीं मार्केट में, एक्सपीरियंस नहीं। मैं थोड़ी बोलना बंद करूंगा, मैं लगातार ऐसे बोलता रहूंगा, किसी के सामने बैठा दो मुझको, कोई दिक्कत वाली बात थोड़ी नहीं। Support resistance draw price action demand supply, यही का खेल होता मार्केट में। अब मैं देख सकता हूँ यहाँ पे मैं लाइव अभी बैठा हूँ, जैसे ही इसने धैर्य रखना होता है। अब यहाँ पे बीच में एंट्री हमें नहीं करनी है, अगर आप बीच में एंट्री करेंगे तो आप फंस जाएंगे। बैठो आराम से, कौन सा मैं यहाँ पे जल्दी, यार मार्केट में हम ट्रेड करने बैठे हैं, कौन से हम जल्दी। यहाँ पे एक लेबल बना के बैठेंगे, जैसे मार्केट अपने इस डिब्बे से बाहर निकलती है मैं एंट्री बनाता हूँ, अभी दिखाता हूँ, पर अब कैसे दिखाऊँ, दिखाऊंगा यहाँ पे समय लगेगा। एक एंट्री हमारी यहाँ पे थी जो मैंने आपको बताया, चलो गुड। लाइव मार्केट में जो मैं बताऊंगा एंट्री बना सकते हैं, एग्जिट कर सकते हैं। बाकी ये वीडियो देख करके आप सीखें, उसके बाद अपने रिस्क पे करें, क्योंकि हम यहाँ पे आपको सिखा सकते हैं। मैं ये नहीं बता सकता हूँ आप यहाँ पे ट्रेड लें, ये करें, कॉल बाई वाला काम नहीं हमारे पास। मैं आपको बिल्कुल यहाँ पे सिखाता हूँ, आप सीखें और सीखने के बाद प्रैक्टिस करें, हंड्रेड परसेंट आप सफल होंगे, कोई भी आपको रोक नहीं पाएगा। बाकी आज मैं जो ट्रेड लेता हूँ मैं आपको दिखाऊंगा अगली वीडियो में। मैं ट्रेड लूँगा, ये वाला ट्रेड मैं लूँगा, क्योंकि हमारा यहाँ पे resistance है, नीचे सपोर्ट है, trendline को यहाँ पे मार्केट फॉलो भी कर रही है। उसके बाद जोन भी लेवल हंड्रेड परसेंट कन्फर्म ट्रेड होगा। जितना कंफर्मेशन एक ट्रेड में मिल पाए, एक कंफर्मेशन से हमें ट्रेड नहीं करना होता है, दो तीन कंफर्मेशन मिले उसके बाद हमें ट्रेड करना होता है। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ। ऐसे ही लगे रहो, सीखते रहो, प्रैक्टिस करते रहो। प्रैक्टिस एक आदमी को चेंज कर सकती है। प्रैक्टिस, ओनली प्रैक्टिस, अभ्यास। आपने सुना होगा रसरी आवत जात पत्थर पर परत निशान। आपने कहीं गांव में कुआं देखा होगा, एक सन की रसरी जो आती रहती आती रहती, बार बार पानी लोग भरते रहते हैं, तो उसमें जो पत्थर घिस जाते हैं। तो साला प्रैक्टिस करते रहेंगे तो ऐसा नहीं कि नहीं आएगा, पर प्रैक्टिस करते रहना है, करते रहना, कभी हार नहीं माननी है। तो सन की रसरी एक पत्थर को काट देती है। तो यार ये क्या चीज़ है ना, समझो ऐसी बात को। चलो वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ। अगर आपने वीडियो पूरी देखी तो बहुत कुछ आपने सीखा। लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद, बहुत बहुत आपका धन्यवाद। वीडियो।